बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दें, पश्चिम बंगाल पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई बड़ी खबर, जहां कूच बिहार के सिताई में पोलिंग बूथ पर हमला हुआ है।
बिल्कुल, यहाँ पर असामाजिक तत्वों ने बूथ पर अटैक किया, वहां पर आगजनी की है। सिताई कूच बिहार में पोलिंग बूथ पर अटैक हुआ है। Zee News आपको लगातार ग्राउंड से एक्सक्लूसिव विजुअल्स दिखा रहा। कुछ असामाजिक तत्वों ने बूथ पर यह अटैक किया, उसको आग के हवाले किया है कि पश्चिम बंगाल में आज पंचायत चुनाव का दिन है और साथ ही साथ ग्राउंड से हिंसक घटनाओं की लगातार तस्वीरें सामने आ रही हैं।
बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है, लेकिन उसके बावजूद भी जो उपद्रवी हैं उनकी तरफ से ये कृत्य किए जा रहे हैं। दो तस्वीरें आपके सामने, कड़ी सुरक्षा के बीच वोटिंग का सिलसिला भी जारी है। सुबह 7 बजे से वोटिंग शुरू हो चुकी है, लोग पहुंच रहे हैं पोलिंग बूथ तक। दूसरी तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं जहां पर वोटिंग से पहले ही हिंसा की कई तस्वीरें सामने आई और वोटिंग के बीच भी हिंसा जारी है। ये सिताई का पोलिंग बूथ है जहां पर आगजनी कर दी गई।
दो बड़ी तस्वीरें आपके सामने। पश्चिम बंगाल में हिंसा जारी लगातार। इस बीच एक और BREAKING न्यूज आ रही है। आपको बताएं, पंचायत चुनाव का दिन आज पश्चिम बंगाल में राज्यपाल के काफिले को रोका गया है। राज्यपाल का काफिला गुजर रहा था, दक्षिण 24 परगना में इस काफिले को, इस कॉन्वॉय को रोका गया, ये जानकारी आ रही है।
ওই সিসিটিভি নেই এবং সেন্ট্রাল বাহিনী নেই, সিসিটিভি নেই এবং সেন্ট্রাল বাহিনী নেই, এটা রিসিভ করছে না এরা পর্যন্ত, এত অসভ্য এরা।
तो ऐसा माना जा रहा है कि सुरक्षा के मद्देनजर राज्यपाल के काफिले को रोका गया है। पश्चिम बंगाल पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। राज्यपाल के काफिले को रोका गया, दक्षिण 24 परगना में काफिले को रोका गया है। जो पुलिस के अधिकारी हैं वो बात भी यहां पर करते हुए नजर आ रही हैं। आपको बता दें कि राज्यपाल की तरफ से ये अपील भी की गई कि जो बुलेट का जवाब है वो बैलेट से दिया जाए, लेकिन हिंसा की खबरें लगातार सामने आ रही हैं और दक्षिण 24 परगना में राज्यपाल के काफिले को रोका गया।
तो Zee News आपको लगातार ग्राउंड से विजुअल दिखा रहा है। फिलहाल ये BREAKING न्यूज है कि जो काफिला राज्यपाल का गुजर रहा था उस कॉन्वॉय को फिलहाल रोका गया है। एहतियातन सुरक्षा की भी तमाम जो व्यवस्थाएं हैं उनका जायजा लिया जा रहा है। लगातार पश्चिम बंगाल में जब से पंचायत चुनाव का ऐलान हुआ था तब से आज पोलिंग डे के दिन तक लगातार अलग अलग जगहों से हिंसा की गंभीर घटनाओं की जानकारियां मिलती हुई।
और बड़ी खबर आपको बता दें पश्चिम बंगाल से ही मिल रही है, जहां दक्षिण 24 परगना में सीपीआईएम के बूथ एजेंट के साथ मारपीट हुई है।
टीएमसी कार्यकर्ताओं पर हमले का आरोप लगा है। हमले में सीपीआईएम के बूथ एजेंट के सर पर गहरी चोट आई है। दक्षिण 24 परगना के डायमंड हार्बर में ब्लॉक नंबर 1 की ये घटना सामने आई है।
सीपीआईएम के बूथ एजेंट पर हमला हुआ है। हमले में सिर पर गहरी चोट आई है सीपीआईएम के एक कार्यकर्ता को और आरोप लग रहा है कि टीएमसी के किसी कार्यकर्ता ने इस घटना को अंजाम दिया है, क्योंकि टीएमसी के कार्यकर्ताओं पर लगातार हिंसा का आरोप लग रहा है।
Zee News.